Hello students and welcome to Commerce uncle. तो आज हम आप दिखा दे रहे हैं जे अपकमिंग एग्जाम्स आने वाली है gujarat university की, जिसका सर्कुलर ऑलरेडी जारी किया जा चुका है, जिसमें BCom sem six, M A, M Com, B A sem six, four, उन सबकी एग्जाम डेट्स और टेंटेटिव फॉर्म की डेट्स भी आपको दिखाई देगी। जिससे मुझे कि आपको अपनी कॉलेज जब बोला है उस तारीख के बीच में, तो आपको फॉर्म अपनी कॉलेज में जाके फिलअप करना होगा और ज़रूरत फी भी आपको पे करनी होगी कॉलेज को। मित्रों, आज की जो बात चल रही है कि भाई पेपर स्टाइल क्या रहेगी, ये एक बहुत ही गंभीर प्रश्न है पेपर स्टाइल वाला। तो अगर हम बात करें मित्रों, जो आगे वाली एग्जाम थी सेम फाइव की आपकी या फिर सेम थ्री की, तो सभी एग्जाम जो हमारी पेपर स्टाइल है न्यू फिफ्टी परसेंट वाली के फिफ्टी परसेंट syllabus आपको पूछा जाएगा एग्जाम में, उसको हम कहते हैं जनरल ऑप्शन। तो वही मित्रों पेपर स्टाइल इस बार की एग्जाम में भी रहेगी, है ना। वो कोई भी कोर्स हो, BCom हो, बीए हो, बीएससी हो, एमए हो, एमकॉम हो, या फिर कोई भी कोर्सेज हो, सभी पेपर के लिए एक पेपर स्टाइल रहेगी, उसका नाम है जनरल ऑप्शन। ओके, अभी जनरल ऑप्शन में क्या होता है, मैं आपको आपको BCom की कॉमर्स बताता हूँ और आर्ट्स की आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बात करते हैं हम BCom की, तो देखिए आपका पेपर होगा फिफ्टी मार्क का। ये मैंने आगे बहुत बार समझा चुका हूँ, लेकिन फिर भी एक बार जो बच्चे नए हैं उनके लिए समझा देता हूँ कि भी आपका पेपर स्टाइल आपका टोटल मार्क फिफ्टी रहेंगे, आपके पास टू होगा टाइम होगा, आपका पेपर दो सेक्शन में होगा, सेक्शन वन और सेक्शन टू। सेक्शन वन में आपको सपोज आपके आपकी बुक में फोर यूनिट है, फोर यूनिट, तो आपके आपको फोर यूनिट के क्वेश्चन यहाँ पे दिखेंगे, question one, question two, question three, question four. Section one की बात कर रहा हूँ। और इसमें से आपको एनी टू, कोई भी दो आपको राइट डाउन करने होंगे एग्जाम पेपर में, यानी कि आप कोई भी दो यूनिट प्रिपेयर कर सकते हैं और वो दो यूनिट आप एग्जाम पेपर में राइट डाउन कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो फर्स्ट वाला लिख सकते हैं, उसके बाद फोर वाला भी लिख सकते हैं, ऐसा कोई क्रम नहीं है, समझ रहे हैं ना। लेकिन हाँ, अगर क्वेश्चन वन है उसमें आपको ई भी दिया है टेन टेन मार्क का, तो आप अगर मगर मैं चाहूँ तो क्वेश्चन वन का टेन मार्क का एक लिखूँ और क्वेश्चन टू का टेन मार्क का एक लिखूँ तो वो भी नहीं चलेगा। जो भी क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर रहे हो आपको पूरा का पूरा अटेम्प्ट करना होगा। कोई भी दो ही आपको अटेम्प्ट करने तो दो ही आपको कंपलसरी प्रिपेयर करने होंगे और ऐसे प्रिपेयर कीजिए कि आपको फर्स्ट क्लास एडमिशन मिल जाएंगे। ओके, और सेक्शन टू में आपके टेन मार्क के एम सी क्यू, ये एम सी क्यू मित्रों आप खाली प्रिपेयर करेंगे कि भाई कई बार क्या होता है आपको फाइव एम सी क्यू दिए गए होंगे और एक एम सी क्यू के दो मार्क हो गए, और कई बार टेन टेन एम सी क्यू आपको दिए होंगे, तो आपको एम सी क्यू अपनी बुक के पीछे तो दिए जाए दिए गए वो प्रिपेयर कर ले, लेने, उसमें से आपको एम सी क्यू आ सकते होंगे। और अगर बात करें क्योंकि फिफ्टी मार्क का है तो आप जितने भी मार्क इसमें से लाएंगे यहाँ पे एटी मार्क पास आउट हो गए।
एटी या सेवेंटी, आप जितने मार्क यहाँ पे लाएंगे उसको सेवेंटी में कन्वर्ट किया जाएगा। यानी कि सपोज एक स्टूडेंट को ट्वेंटी सिक्स मार्क फिफ्टी में से आते हैं तो वो क्या करेंगे, त्रिराशि मुकेंगे कि भाई अगर फिफ्टी मार्क में से ट्वेंटी सिक्स तो सेवेंटी में से कितने, seventy multiply twenty six upon fifty, जो भी आएगा वो आपका सित्ते मार्क का गुणा आएगा मित्रों। तो सही पेपर स्टाइल Commerce की ऐसी पेपर स्टाइल सभी कोर्सेज में रहेगी, इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, बी ए हो या BCom हो बी एस सी हो। तो ये I think आपका प्रश्न सॉल्व हो जाएगा यहाँ पे। और yes, best for your exam, हम I am P exam के लिए अपलोड करने का पूरा प्रयत्न करेंगे और आपको वो एग्जाम में नीडफुल रहेगा। एक बार कहना चाहूँगा कि आप पिछले के पेपर है तो पिछले के पेपर वो एक बार जरूर देख ले एग्जाम देने के पहले, सभी क्वेश्चन रिपीटेड ही होते हैं कोई भी कोर्सेज में मित्रों। तो आप पिछले के अगर फाइव पेपर करेंगे, फाइव पेपर ये मैं शॉर्ट टिप्स दे रहा हूँ आपको, तो भी आपको एग्जाम में मतलब फर्स्ट क्लास तो आ ही जाएगा, है ना। अगर मैं इसके ऊपर अलग से वीडियो अपलोड करूँगा वैसे तो, लेकिन मैं आपको आपको बता देता हूँ। तो यस, पेपर स्टाइल आपका पता चल गया होगा और यस, प्रिपेयर करने का शुरू कर दीजिए। Thanks for support and love.